नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको दिल से स्वागत करता हूं। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और ऐसे कुछ गुड इंपॉर्टेंस न्यूज़ भी है कुछ कंपनीज के ऊपर, जहां पे आपको उस कंपनी के अपकमिंग टाइम्स में जो जर्नी है वो कौन सा लेवल तक जा सकते हैं उसका एक क्लियर कट आपको विजन देखने को मिल जाएगा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा IEX के बारे में, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के बारे में। देखिए IEX के बारे में चर्चा करूं तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न्स के ऊपर जाना चाहूँगा, क्योंकि देखिए फाइनली मुझे लगता है अभी कंपनी टारगेट अचीव करने वाला है। क्योंकि जब इस कंपनी के ऊपर एक पैटर्न्स बना था, उस पैटर्न्स को मैंने आपके साथ शेयर भी किया था कि देखिए यहाँ पे क्या बना, एक छोटा सा सॉरी एक बड़ा सा शोल्डर है, उसके बाद एक हेड बने, उसके बाद फिर से एक शोल्डर बने, उसके बाद फिर से एक शोल्डर बने। तो बहुत सारे लोगों के मन में डाउट ये रहता है कि सर जब शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बनना है तो कुछ इस तरीके से तो बनना चाहिए। तो यहाँ पे क्या हुआ, कुछ इस तरीके से बन गया, जहाँ पे शोल्डर है उसी लेवल के आसपास हेड भी है, उसी लेवल के आसपास शोल्डर है। तो देखिए एक चीज़ को नोटिस करना कि हमेशा जो हेड है उसका जो लो है उस लो को किसी भी शोल्डर टच नहीं करना चाहिए, मतलब किसी भी शोल्डर के लो उस हेड के लो को टच नहीं करना चाहिए, तो ही उसको shoulder cum head cum shoulder कहा जाता है। जैसे यहाँ पे भी देखेंगे तो मैं अगर लो को मार्किंग करूँ तो आपको खुद पता चलेगा कि देखिए यहाँ पे भी टच नहीं किया, यहाँ पे भी टच नहीं किया, यहाँ पे भी टच नहीं किया। मतलब इस पैटर्न्स को इजीली आप shoulder cum head cum shoulder बोल सकते हैं। और फाइनली इस लेवल को क्या किया कंपनी ने, फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट किया और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी किया। तो मैंने इस जगह पे कोई भी एंट्री नहीं लिया, मैं इंतजार किया कि जब नीचे आएगा रिटेस्ट करेगा तब मैं एंट्री लेने वाला हूँ। और फाइनली रिटेस्ट किया, उस जगह पे क्या बना, एक बेस्ट एंट्री पॉइंट बना। और एंट्री पॉइंट बनने के बाद देखिए कंपनी धीरे धीरे करके ऊपर गया और फाइनली यहाँ पे इस कंपनी का स्ट्रांगली एक रेजिस्टेंस था 195 के आसपास। और क्या इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर पाए? बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे ब्रेक किया था, ब्रेक कंफर्मेशन नहीं हुआ था, मगर यहाँ पे ब्रेक किया, कंफर्मेशन कर दिया। इसका मतलब इजीली वो इस हाई लेवल का टारगेट जो है उस लेवल तक जाने वाला है जो 210 रुपीज़ के आसपास है। अभी मुझे एंटी लेवल से अगर टारगेट तक मैं मार्किंग करूँ तो कितना रिटर्न मिलने का चांसेस है, अराउंड थर्टी परसेंट के आसपास। तो थर्टी परसेंट का टारगेट, और वो भी जिस तरीके से यहाँ पे कंपनी जर्नी किया है, मुझे लगता है डेढ़ साल डेढ़ मंथ के अंदर अंदर ही मिल जाएगा। तो डेढ़ मंथ में वन पॉइंट फाइव मंथ्स में थर्टी परसेंट का टारगेट मेरे लिए बेस्ट टारगेट है। तो बाकी आपके लिए क्या है मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। और मैंने इस कंपनी के ऊपर डिसीजन लेने से पहले कुछ पॉइंट्स को जरूर वेरीफाई किया, जैसे कंपनी का सेल्स एंड प्रॉफिट ग्रोथ मुझे बेस्ट लगा, क्योंकि देखिए लास्ट थ्री इयर्स में कंपनी के एवरेज सेल्स का ग्रोथ बारह परसेंट था और प्रॉफिट का ग्रोथ सोलह परसेंट था। और यहाँ पे लास्ट टिल टू मंथ मतलब लास्ट ट्वेल्व मंथ्स में देखिए सेल्स ग्रोथ 15% हो गया और प्रॉफिट ग्रोथ 21% हो गया। इसका एक झलक आपको देखने को मिला है कि कंपनी किस तरीके से खुद को रिप्रेजेंट किया। तो जब कोई कंपनी इतने शानदार तरीके से खुद को रिप्रेजेंट कर, करते हैं तो उस कंपनी के ऊपर ग्रोथ तो बढ़ेगा ही। और दूसरी बात मुझे और एक बेस्ट लगा कंपनी के ऊपर एक चीज़ों को नोटिस करना, कंपनी के जो मतलब कैश इक्विपमेंट है, कंपनी के हाथ में अच्छा खासा कैश है 185 करोड़ का। और साथ ही साथ जो लोगों के मन में डाउट है कि कंपनी का कर्जा है तो इस कर्जे को तो वो ईजिली मिटा सकते हैं। और कंपनी के ऊपर सबसे इम्पोर्टेंस पॉइंट जो है, कंपनी के ऊपर देखिए जो कर्जा कंपनी ने जो लिया, देखिए प्रॉफिट फ्रॉम बोरिंग्स देखा जाए तो 3 करोड़ कर्जा लिया था, उसको यहाँ पे मिटा दिया। उसके बाद आज तक कोई कर्जा लिया ही नहीं, तो इसीलिए कोई मिटाने का ज़रूरत ही नहीं है। मतलब जो कर्जा है बहुत पहले से ही लेके रखा है और उस कर्जे को वो कंटिन्यू भी कर रहा है। तो कोई बात नहीं, कंपनी में दम है। और एक्सचेंज आई एक्स के ऊपर लोगों के मन में बहुत सारा क्वेश्चन था, लोगों के मन में बहुत बड़ा डाउट क्रिएट किए थे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन ने। क्योंकि मैं तब भी आपको बताया था कि मेरे देखिए मुझे इस कंपनी के ऊपर कुछ इस तरीके से लेवल में मेरा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद जब क्रैश हुआ कुछ इस तरीके से लेवल में मैंने एवरेज भी किया, क्योंकि मुझे इस कंपनी के ऊपर भरोसा है। हाँ, मैंने गलती से इस जगह पे एंट्री कर लिया था कुछ न्यूज़ के बेसिस में। न्यूज़ के बेसिस में मतलब मुझे लग रहा था कि यहाँ से कंपनी होल्ड करने के बाद, कुछ होल्ड करने के बाद ऊपर जाएगा, मगर हुआ कुछ उल्टा, बिग क्रैश हो गया। क्योंकि एक ऐसे न्यूज़ आया क्योंकि आई एक्स का जो मोनोपोली है उसको ख़त्म हो जाएगा, इस तरीके से कुछ न्यूज़ आया था। उसके बाद यहाँ पे शेयर में बिग फॉल देखने को मिला। तो मैंने इंतजार किया क्योंकि मैं ऑब्वियसली इस कंपनी को टॉप लेवल तक देखना चाहता हूँ और वो रिकवरी भी करेगा, इसी तरीके से यू टर्न लेकर ही वो देखेंगे रिकवरी भी करेगा। तो ये तो मेरा फर्स्ट एंट्री था। उसके बाद फिर से यहाँ पे अगर रेंज क्रिएट करें तो मैं फिर से एक बार सेकेंड एंट्री लेने वाला हूँ। तो मेरा व्यू आपके साथ शेयर किया हूँ, आपका व्यू क्या है जरूर मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है बोन दादा इंजीनियरिंग लिमिटेड, जो एक 7,300 करोड़ का कंपनी है। छोटा कंपनी है, फिर भी इस कंपनी में एक दम है। वो दम की कहाँ पे है मैं आपको बता दूँ। कंपनी का अगर बैलेंस शीट को चेकआउट किया जाए तो कंपनी SPLIT का अनाउंसमेंट कर चुके हैं। हर एक के बदले कंपनी आपको पाँच सात देने वाला है, क्योंकि इसका फेस वैल्यू दस रुपया था, वो दो रुपया बनने जा रहा है। और यहाँ पे देखिए जो SPLIT होने वाला है वो सितंबर के दो तारीख में। तो ओवरऑल कंपनी के जो परफॉर्मेंस है, कंपनी का जो डेटा है, उस डेटा के अकॉर्डिंग मैं जरूर कहूँगा कंपनी इसके ऊपर आपको फोकस होना चाहिए, कंपनी के ऊपर आपको स्टडी करना चाहिए। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर मेरा जो व्यू है वो आपके साथ शेयर किया हूँ। आप अगर SPLIT लेना, लेना चाहते हैं तो एक बार आपके SEBI registered एडवाइजर के साथ बातचीत करके ही काम करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है रिलैक्सो फुटवेयर्स। देखिए रिलैक्सो के ऊपर बहुत सारे लोगों का डाउट बढ़ते चले जा रहे हैं क्योंकि कंपनी लगातार गिरते चले जा रहे हैं। तो क्या रिलैक्सो ख़त्म होने वाला है? देखिए अगर रिलैक्सो के बारे में बात करूँ तो ये कोई पहली बात छोटे मोटे कंपनी है तो नहीं, दूसरी बात कंपनी सेक्टर के एक लीडर प्लेयर भी है क्योंकि इसका मार्केट कैप इंडिया के सेकेंड लार्जेस्ट फुटवेयर इंडस्ट्रीज बनाते हैं। और लेदर एंड फुटवेयर इंडस्ट्रीज में कंपनी लार्जेस्ट तो बनी, मगर कंपनी में कुछ दिक्कत वाला पॉइंट्स देखने को मिला। जैसे रिलैक्सो के अगर मैं सेल्स का ग्रोथ के बारे में बात करूँ तो सेल्स पॉजिटिव है मान लेता हूँ, मगर कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव में चला गया। देखिए कुछ दिन पहले मेट्रो ब्रांड का profit and sales growth positive दिख रहा था, आज नेगेटिव है। मतलब कंपनी के अंदर से गड़बड़ी नहीं है। जैसे बाटा की भी हालत देख लीजिए, सेल्स बेकार है, हाँ प्रॉफिट कुछ पॉजिटिव है। कैंपस एक्टिववेयर की हालत देख लीजिए, नेगेटिव है, प्रॉफिट भी नेगेटिव है। मतलब पूरा का पूरा सेक्टर का हालत ख़राब है और सेक्टर हालत ख़राब होने के कारण कंपनी के भी थोड़ा सा हालत देख, मतलब यहाँ पे एक करेक्शन होता हुआ देखने को मिले। तो जो लगातार गिरता हुआ माहौल देखने को मिला है सर, यही एक रीज़न है। क्योंकि इसी रीज़न के कारण कंपनी गिरते चले जा रहे हैं। क्योंकि आप बाटा का भी चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि बाटा का हालत देखिए, एक साल में कंटिन्यूसली सेलिंग। उसी तरीके से अगर मेट्रो ब्रांड का हालत देखेंगे तो क्या उसका हालत भी सेम है? अगर मेट्रो ब्रांड का हालत देखा जाए तो वो भी मतलब प्रॉफिट जो है वो ना के बराबर है। मतलब यहाँ पे भी वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा हुआ, करेक्शन भी बहुत ज़्यादा हुआ। तो मुझे लगता है जो फुटवेयर इंडस्ट्रीज़ है उसमें ग्रोथ होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी देखिए फेस्टिवल का माहौल आ रहा है, अभी फेस्टिवल का माहौल स्टार्ट हो जाएगा, गणपति के बाद ही फेस्टिवल का माहौल स्टार्ट हो जाएगा। ऑल ओवर कंट्रीज़ में अलग-अलग जगह पे अलग-अलग फेस्टिवल होते हैं। तो इस फेस्टिवल के टाइम में सबसे ज़्यादा लग्जरीज प्रोडक्ट, जूते से लेकर कपड़े से लेकर ज्वेलरी से लेकर हर प्रोडक्ट्स बेचा जाता है ज़्यादा से ज़्यादा। इस टाइम ही ज़्यादा सबसे ज़्यादा बिजनेस होते हैं। तो शायद इस टाइम में ही कंपनी के ग्रोथ होने का चांसेस देखने को मिल सकता है। बाकी रिलैक्सो के ऊपर जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो देखेंगे तो कंपनी के इस बार भी sales same to same level में है, कोई भी चेंजेस नहीं है। एक्सपेंस मिटाने के बाद नेट प्रॉफिट भी सेम टू सेम लेवल में है, 94 से लेकर 92 करोड़ बने। मतलब एक ही जगह पे कंपनी का नेट प्रॉफिटेबिलिटी आपको देखने को मिला है। तो जो सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हुआ है उसके अकॉर्डिंग कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज अभी भी है। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर काम करने से पहले ये सारे पॉइंट्स को जरूर आपको ऑब्जर्व करना होगा। बाकी रही बात इसका चार्ट पैटर्न्स का, तो जब मैंने यहाँ पे एक पैटर्न्स बना था उसके अकॉर्डिंग इस पैटर्न्स लेने के लिए मैं तैयार था कि शोल्डर बने, हेड बने, उसके बाद शोल्डर तीन बार बने, फाइनली ब्रेकआउट होगा तो मैं एंट्री लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ ही नहीं तो मैंने एंट्री नहीं लिया और जिस तरीके से करेक्शन हुआ तो अभी फिलहाल के लिए मैं इस कंपनी के ऊपर कोई डिसीजन नहीं लेने वाला हूँ। क्योंकि देखिए बीच में एक दिन एक हाई वॉल्यूम हुआ था, तभी मैंने आपको बताया था कि 200 डेज मूविंग एवरेज को वो ब्रेक नहीं कर पाए, उसके नीचे क्लोजिंग हुआ, इसका मतलब सेलर अभी भी एक्टिव है, सेलर अभी भी उसको नीचे ले आने के लिए कोशिश करेंगे। तो ये जो रेंज बना था एक दिन का, वो रेंज कितना बना था, एटलीस्ट रेंज देखा जाए तो 18% के आसपास बना था। अगर 20% के आसपास बनते तो मैं ज़रूर इसके ऊपर एक क्वांटिटी एडिंग कर लेता। तो बाकी मेरे व्यू पॉजिटिव है, मैं इस कंपनी के ऊपर एज ए लॉन्ग टर्म जो इन्वेस्टमेंट है उसको कंटिन्यू करूँगा। जो मेरा शॉर्ट टर्म पीरियड के जो कोई भी ट्रेडिंग है वो अभी तक कोई बना नहीं, तो इसके लिए मैं कोई काम फिलहाल के लिए नहीं करूँगा।
तो वीडियो में जानकारी अगर अच्छा मिल रहा होगा तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर देना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है कल्याण ज्वेलर्स। देखिए कल्याण ज्वेलर्स के ऊपर बात करूँ तो इंडिया के सेकंड लार्जेस्ट कंपनी है और ये भी बताया जा रहा है कि एक टाइम क्या कंपनी टाइटन जैसा लेवल को पहुंच सकते हैं, क्या टाइटन आज जिस लेवल में है क्या फ्यूचर में कल्याण ज्वेलर्स भी उस लेवल तक पहुंच सकते हैं। देखिए मार्केट है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, मगर टाइटन के साथ कल्याण का आ, मतलब डिफरेंस करना ये गलत होगा, क्योंकि टाइटन का सिर्फ ज्वेलरी का बिजनेस ही नहीं है, टाइटन वॉच का भी बिजनेस करते हैं, साथ ही साथ सन ग्लासेस का भी बिजनेस करते हैं और भी कुछ अलग अलग कैटेगरीज के भी बिजनेस कंपनी के अंदर एक साथ जुड़ कर रखे हैं। और कल्याण ज्वेलर्स का सिर्फ के सिर्फ ज्वेलरी का ही बिजनेस है, मतलब ज्वेलरी हो, जेम्स हो, तो डायमंड हो, इस तरीके से प्रोडक्ट्स के ऊपर ही कंपनी काम करते हैं। तो कल्याण ज्वेलर्स के ऊपर एक अपडेट है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो अपडेट को अगर देखेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि कंपनी में कितना ग्रोथ अपकमिंग टाइम्स में आने वाला है। देखिए कल्याण ज्वेलर्स प्रमोटर ने कहा है to raise two thousand five two thousand five hundred crore debt to boost equity stock. मतलब कंपनी का मैनेजमेंट खुद कह रहा है कि मैं कर्जा लेने वाला हूँ, और वो भी किसके लिए, किसके लिए कर्जा लेने वाला है? ऑब्वियसली डेप्ट को बूस्ट करने के लिए। कर्जे को इसलिए बढ़ाया जा रहा है क्योंकि इक्विटी बूस्ट करने के लिए, इक्विटी स्टेक को बूस्ट करने के लिए वो कर्जा ले रहा है। तो कर्जा लेना क्या सही होगा? आपको ये देखना है कि पहले कंपनी के पास कितना कर्जा है। देखिए पहले ही कंपनी के पास वन परसेंट का डेप्थ है, सिक्सटी टू थाउजेंड करोड़ का कंपनी में चार हज़ार चार सौ करोड़ का कर्जा मेरे हिसाब से ज़्यादा कर्जा है। देखिए इस कर्जे को कंपनी को पहले मिटाना चाहिए था, उल्टा कंपनी ये बता रहा है कि कंपनी और भी दो हज़ार पाँच सौ, एक बार देख लेता हूँ, हाँ दो हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास कर्जा और भी लेने वाले हैं। मतलब जो डेप्थ है इसके साथ दो हज़ार पाँच सौ करोड़ और भी एडिंग हो जाएगा, मतलब डेप्थ तो जो इक्विटी है और भी बढ़ने वाले हैं। तो ये कंपनी के लिए एक प्रेशराइज होगा, क्योंकि देखिए आज बिजनेस सब ठीक ठाक चल रहा है, ठीक है, कल मान के चले कोविड जैसे दो साल के लिए लॉकडाउन हो जाए, बिजनेस में करेक्शन हो जाए, तो इस कंपनी में तो खतरा आ जाएगा। क्योंकि कर्जा जो जहाँ से आपने लिया वो तो यही नहीं कहेंगे कि चलो कोविड आ गया आप दो साल के बाद ही मुझे कर्जा मिटाना, वो ये नहीं कहेंगे। आपको हर साल में कर्जा मिटाना पड़ेगा, हर टाइम्स में, हर मंथ में आपको कर्जा इंटरेस्ट के साथ मिटाना होगा। तो जिसके चलते कंपनी के ऊपर प्रेशराइज है। बाकी कल्याण ज्वेलर्स के ऊपर एक ही बात कहूँगा, कंपनी में फिलहाल के लिए दम है, क्योंकि कंपनी लगातार खुद के ग्रोथ को मेंटेन कर रहा है। और इसके साल साल भर के डेटा दिखा दूँ तो कंपनी देखिए सेल्स का ग्रोथ भी पॉजिटिव है एंड प्रॉफिट भी पॉजिटिव कहूँगा। लास्ट थ्री इयर्स में तीन सौ साढ़े तीन सौ परसेंट का ग्रोथ हो गया। इसको देखकर आप हैरान हो जाएंगे कि इस बार से थर्टी परसेंट है तो ख़राब है, ऐसे बिल्कुल नहीं। कंपनी का परफॉर्मेंस ठीक ठाक है। और देखा जाए तो कंपनी के ऊपर टेक्निकली जो चार्ट पैटर्न्स बना है उसके बारे में बात करूँ तो मुझे पहले एक पैटर्न्स मिला था, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एंट्री मिले और फाइनली उसका सत्रह सत्रह परसेंट के आसपास टारगेट मिल चुके हैं। दूसरा एंट्री फिर से एक बार मैं तैयारी में बैठा हुआ था कि मुझे एंट्री मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे एक रेंज बने हैं, दो कैंडल का रेंज बने हैं ट्वेंटी सेवन परसेंट। तो मैं इंतजार कर रहा था कि इस नीचे लेवल को टच करे, फोर हंड्रेड नाइन्टी एट लेवल को टच करे, तो मैं यहाँ पे जरूर कुछ क्वांटिटी एडिंग करूँगा और मेरा जो टारगेट लेवल रहेगा वो कुछ इस तरीके से लेवल है सिक्स हंड्रेड थर्टी थ्री रुपीज़ के आसपास।
जो टोटल रेंज निकल के आया है 27%। तो यहाँ पे तो नीचे आया ही नहीं, तो इसमें एंट्री करने का बात ही नहीं बनेगा। हाँ, यहाँ पे एक पैटर्न्स बन सकते हैं, यहाँ पे एक कप तो बनने जा रहा है। अगर कप कंपनी, कंपनी कंप्लीट करे, उसके बाद अगर हैंडल पैटर्न बने तो मैं फिर से यहाँ पे भी एक एंट्री लेने के जरूर सोचूंगा। तो ये था कुछ कंपनीज का अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।